जय श्री राम मित्रों, आपके अपने YouTube channel BhaktiRas पर आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत की पवित्र नगरी काशी, बनारस को हिंदू धर्म में बेहद महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। यहाँ स्थित मणिकर्णिका घाट के विषय में कहा जाता है कि यहाँ जलाया गया शव सीधे मोक्ष को प्राप्त होता है, उसकी आत्मा को जीवन मरण के चक्र से मुक्ति मिलती है। यही वजह है कि अधिकांश लोग यही चाहते हैं कि उनकी मृत्यु के बाद उनका दाह संस्कार बनारस के मणिकर्णिका घाट पर ही हो। उसी बनारस में मणिकर्णिका घाट पर वैश्याएं लोगों की मौत पर नाचती है, यानी कि एक ओर जहां लोग अपनों के मरने का दुख मनाते हैं, वहीं दूसरी ओर वैश्याओं के घुंघरू रुकने का नाम नहीं लेते। आखिर क्या है इसके पीछे का रहस्य? काशी के इस श्मशान घाट पर वैश्याएं क्यों नाचती हैं? इस रहस्यमय सवाल का जवाब हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इसी आशा के साथ चर्चा आरंभ करते हैं। दोस्तों, व्यक्ति का दुनिया से चले जाना भले ही उसके लिए मोक्ष की बात हो, लेकिन यह उसके निकट जनों के लिए दुख की घड़ी होती है। लेकिन इस दुख के बीच साल का एक समय ऐसा भी आता है जब मणिकर्णिका पर महोत्सव होता है, खूब नाच गाना होता है, और नाचता भी कोई और नहीं बल्कि समाज का वो अंग है जिसे हम बिल्कुल हीन और निम्न दृष्टि से देखते हैं। बहुत से लोग भारत की इस प्राचीन परंपरा से अनभिज्ञ हैं, लेकिन ये सच है कि सदियों से बनारस के इस श्मशान घाट पर चैत्र माह में आने वाले नवरात्रों की सप्तमी की रात पैरों में घुंघरू बांधी हुई वेश्याओं का जमावड़ा लगता है। एक तरफ जलती चिता के शोले आसमान में उड़ते हैं, तो दूसरी ओर घुंघरू और तबले की आवाज पर नाचती वेश्याएं दिखाई देती हैं। मौत के मातम के बीच शमशान महोत्सव का रंग बदल देते हैं तबले की आवाज, घुंघरुओं का संगीत और मदमस्त नाचती नगर वधुएं। जो व्यक्ति इस प्रथा से अनजान होगा उसके लिए यह मंजर बेहद हैरानी भरा हो सकता है कि रात के समय शमशान भूमि पर इस जश्न का क्या औचित्य है। मान्यता है कि इस दिन काशी के राजा भगवान शिव अदृश्य रूप से इस पूरे महोत्सव में शामिल होते हैं और तब इस घाट में वैश्याएं बेहिचक नृत्य करती है, यानी कि एक तरफ चिता की लपटें उठ रही होती है तो वहीं दूसरी ओर वैश्याओं के घुंघरुओं की झनकार बज रही होती है। मणिकर्णिका घाट पर लोगों के रोने और तबले की थाप का यहाँ अनोखा संगम सभी को हैरान कर देता है। भगवान भोलेनाथ को समर्पित काशी को मोक्ष की नगरी कहा जाता है। यही वजह है कि वेश्याएं भी यहाँ नाच नाचकर भोलेनाथ से यह प्रार्थना करती हैं कि उन्हें इस तुच्छ जीवन से मुक्ति मिले और अगले जन्म में वे भी समाज में सिर उठाकर जी सकें। मणिकर्णिका घाट, जिसे महाशमशान भी कहा जाता है, पर चैत्र के सातवें नवरात्रि पर होने वाले इस महोत्सव के पीछे एक कथा भी है। कहा जाता है कि पंद्रहवीं शताब्दी में अकबर के नवरत्नों में से एक राजा मानसिंह ने काशी के देव भगवान शिव के मंदिर की मरम्मत करवाई। इस शुभ अवसर पर राजा मानसिंह बेहतरीन कार्यक्रम का आयोजन करना चाहते थे, लेकिन कोई भी कलाकार यहां आने के लिए तैयार नहीं हुआ।
शमशान घाट पर होने वाले इस महोत्सव में थिरकने के लिए नगर वधुएं तैयार हो गईं। इस दिन के बाद धीरे धीरे कर यह परंपरा सी बन गई और तब से लेकर अब तक चैत्र के सातवें नवरात्रि की रात हर साल यहाँ शमशान महोत्सव मनाया जाता है। यह महोत्सव इतना लोकप्रिय हो गया कि बड़े बड़े महानगरों से वेश्याएं और बार बालाएं यहाँ आने लगी। वे इस उम्मीद से यहाँ आती और नृत्य साधना करती हैं कि बाबा भोलेनाथ उन्हें इस नारकीय जिंदगी से मुक्ति प्रदान करेंगे और अगले जन्म में वे भी समाज की मुख्यधारा में शामिल हो पाएंगी। आज भी वेश्याएं इस महोत्सव में शामिल होने को अपना भाग्य समझती हैं। मणिकर्णिका घाट बनारस का एक ऐसा शमशान घाट है जहां हर समय चिताएं जलती ही रहती हैं। ऐसा कहा जाता है कि जिस द न इस घाट पर चिता नहीं जली वो बनारस के लिए प्रलय का दिन होगा। मणिकर्णिका घाट की महिमा यही समाप्त नहीं होती। इस स्थान से जुड़ी अनेक पौराणिक कथाएं प्रचलित हैं, जिनमें से एक शक्ति स्वरूपा पार्वती के कान की बाली का गिरना है। कहा जाता है जब पिता से आक्रोशित होकर आदि शक्ति सती हुई, तब उनके कान की बाली इस स्थान पर गिर गई थी, जिसके बाद इस शमशान का नाम मणिकर्णिका घाट पड़ा। इसके अलावा एक और कहानी हमारे पौराणिक इतिहास में दर्ज है, जो मणिकर्णिका घाट की इसी महिमा को उजागर करती है। माना जाता है कि जब शिव विनाशक बनकर सृष्टि का विनाश कर रहे थे, तब बनारस नगरी को बचाने के लिए विष्णु ने शिव को शांत करने के लिए तप प्रारंभ किया। भगवान शिव और पार्वती जब इस स्थान पर आए, तब शिव ने अपने चक्र से गंगा नदी के किनारे एक कुंड का निर्माण किया। जब शिव इस कुंड में स्नान करने लगे तब उनके कान की बाली यहाँ गिर गई, जिसके बाद इस कुंड का नाम मणिकर्णिका पड़ गया। इस कुंड के किनारे स्थित घाट को मणिकर्णिका कहा जाने लगा। दोस्तों, आशा है कि हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और इसी प्रकार की भक्ति कथाओं के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय श्री राम।